अगली खबर में बात करते हैं सारंगपुर की जहां आस पास के सभी ग्रामों में बाबा विग्न हरन मंगल करन घर घर विराज मान हुए पंडित जितेंद उपात ध्याई के द्वारा बताया गया है कि सुकल पक्ष चतुर्थी के दिन भगवान विग्न हरता गड़ीज जी का जन्म हुआ था इसनिये चतुर्थी के दिन का बहुत महत्व है बहुत सालों के बाद यह सुभ योग बुधवार के दिन का बना है वहीं काचरिया भाई में वीर सिवाजी संगठन के द्वारा बाबा बिग्न हरन को धूम धाम से विराजमान किया गया भाववे स्रद्धा के साथ सभी भक्तों ने मिलकर बाबा गड़ेश जी की स्तुती गाई एवं आर्थी की गई आर्थी किस प्रकार आच आपने बाबा को यहां पर विराजमान किया है हमें ध्रंदान से बाबा को आई यहां पर विराजमान किया है और गाउं के सभी स्तुत आपना करते हैं और पुरे गाउं का सभी यह पर आपना यह पर अतना है कि हमारे गाउं में तुद्सम्रदी दे और सभी को आन्दन में रखेंगे